Hello everyone, welcome back to our channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हर बार की तरह आज मैं फिर आपके लिए कुछ यूज़फुल किचन टिप्स लेकर आई हूँ जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएँगे। वीडियो अगर पसंद आती है कहीं किसी पॉइंट पे तो प्लीज़ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरी पहली टिप्स है ना यहाँ पे भिंडी को लेकर। इस सीज़न में फ्रेंड्स भिंडी काफ़ी मात्रा में मिलती है और भिंडी हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी होती है। तो भिंडी के साथ एक प्रॉब्लम ये होती है फ्रेंड्स, जब भी हम भिंडी को कट करते हैं ना तो भिंडी में एक चिपचिपापन रहता है जो नाइफ़ में या चाकू में लग जाता है, फिर भिंडी को कट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उसी से रिलेटेड कुछ टिप्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जब भी आप भिंडी को सब्जी बनाने में यूज़ करें ना तो पहले भिंडी को वॉश करके एक आध घंटे के लिए छोड़ दें। इससे क्या होगा ना, आपका जो भिंडी का पानी सूख जाएगा और जब आप सब्जी बनाओगे ना तो वो चिपचिपी नहीं लगेगी। दूसरी टिप्स, जब आप भिंडी को कट करो ना तो आप जो नींबू है ना यूज़ करते हैं उसका जो छिलका बच जाता है ना, जिसे हम फेंक देते हैं, उसे आप ले लो और इस तरीके से रब कर लो। इसको रब करने से क्या होगा ना, जब आप भिंडी कट करोगे तो भिंडी का जो चिपचिपापन है वो आपकी नाइफ़ में नहीं लगेगा और आप बड़े इजीली भिंडी को कट कर पाओगे। और ये जो छिलका है ना, ये पूरा भिंडी जब आप कट करोगे ना, बीच बीच में ऐसे लगाते रहना, आप देखोगे बहुत आसानी से आपकी जो सब्जी है वो कट हो जाएगी और बहुत स्मूथली आपका काम हो जाएगा। टिप्स कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है नींबू को लेकर। नींबू फ्रेंड्स इस समय ना बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलता है और नींबू का ना बहुत ज़्यादा यूज़ होता भी है हर घर में, चाहे वो सैलड के फॉर्म में हो चाहे वो पीने खाने के फॉर्म में हो। तो फ्रेंड्स नींबू को जब हम आधा कट करके रखते हैं तो फ्रिज में आप देखते हैं वो सूख जाता है, उसका रस एकदम अजीब सा हो जाता है, येलो येलो सा। तो अब आपको नींबू को कट करने की थोड़ी सी आपको टेक्निक चेंज करना है। बस आपको ना नींबू को अगर आधा यूज़ करना फिर तो ठीक है, आप आधा कट करके एल्यूमिनियम फॉइल में उसको रैप करके रख दो। बट अगर आपको थोड़े से का यूज़ है ना तो आप इस तरीके से कट करो और इस इन दोनों जॉइंट्स को आप इस तरीके से जोड़ दो, साथ में एक टूथपिक ले लो और उससे ये बहुत अच्छे से आपका जॉइंट हो जाता है, ठीक है। तो ये देखिए मैंने ले लिया है और इसको मैं इस तरीके से जॉइंट कर लूँगी। इससे क्या होगा, आपका जो नींबू है रस बिल्कुल भी सूखेगा नहीं, येलो नहीं होगा और जैसा आपने रखा है आपको ऐसे ही मिलेगा। अब हमको थोड़ा सा यूज़ था तो मैंने इस तरीके से कट किया। अगर आपको ज़्यादा यूज़ है फिर तो आप आधा कट कर लो और उसको ना एल्यूमिनियम फॉइल में रैप करके रख दो, वो आपको वैसे ही फ्रेश मिलेगा। बट अगर आपको थोड़े से की नीड है तो आप इस तरीके से कट कर लो। अच्छा, इसका यूज़ हम कहाँ करने वाले हैं फ्रेंड्स, इस समय ना आप देख रहे होंगे ना चींटियाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं। अगर आप भी चींटियों से परेशान हैं तो इस टिप्स को ज़रूर ट्राई करना। जैसे कि ये हनी की बॉटल है, अब क्योंकि हनी मीठा होता है तो आप देखते हैं चींटियाँ इसके आसपास बहुत घूमती हैं और अगर अंदर घुस जाए ना फिर तो पूरा ही हनी ख़राब हो जाता है, क्योंकि उसे निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है।
तो आप नींबू के रस को इस तरीके से इसमें मल दीजिए, आप देखेंगे चींटियाँ दूर दूर तक इसके आसपास नहीं आएंगी। और इसी तरीके से आप शक्कर के डब्बे के अगल बगल भी लगा सकते हो, जिससे शक्करों में भी चींटी नहीं पड़ेंगी। मतलब ऐसी कोई भी चीज़ हो जहां आपको लगे चींटियां हैं, उस डब्बे में आप इसको लगा सकते हो। अब अगली टिप्स है फ्रेंड्स मेरी बेलन को लेकर। बेलन का इस्तेमाल तो हम रोटी बनाने में ही करते हैं, बट फ्रेंड्स आज मैं इसका बहुत अच्छा इस्तेमाल आपको बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये ग्लास में दूध लिया है और इस दूध में ना मैंने थोड़ा सा पानी मिलाया हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे मैंने दूध में पानी क्यों मिलाया है। फ्रेंड्स इस तरीके से ना हम ये चेक कर सकते हैं कि हमारा जो दूध है वो पतला है, उसमें कितना पानी मिला है, गाढ़ा है या कैसा है, क्या मिलावट है इसमें हम पता कर सकते हैं। तो ये देखिए दूध को जब हम इस तरीके से बेलन में डालेंगे ना तो ये फटाफट से दूध जो हमारा है गिरेगा, बेलन से गिर जाएगा और ना पूरा एकदम से बेलन हमारा क्लीन हो जाएगा, क्योंकि इस दूध में हमने मिलाया है पानी, ये प्योर दूध नहीं है। अगर आपका दूध प्योर होगा तो आप जो दूध डालोगे वो गिरेगा, लेकिन वो थोड़ा धीरे धीरे गिरेगा, क्योंकि दूध जो होता है फ्रेंड्स उसमें भी ना एक प्रॉपर्टीज़ होती है जिससे वो होल्ड रहता है। किसी भी चीज़ में आप गिराओगे ना तो थोड़ा सा होल्ड रहेगा, बट अगर आप पानी गिराओगे ना तो पानी मतलब दूध में पानी मिला रहेगा ना तो वो तुरंत इस तरीके से गिर जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने बेलन में डाला था और ये इस तरीके से सारा दूध गिर गया है। ये बहुत अच्छी बहुत अच्छा ये तरीका है फ्रेंड्स जो हमें पता चलना चाहिए कि हम दूध की प्योरिटी को किस तरीके से जांच सकते हैं। आप घर में ही बड़े आसानी से, आपके पास बेलन तो होता ही है, इस तरीके से आप जांच सकते हो। अब आप सोचोगे हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमारा दूध प्योर है, इसमें पानी नहीं मिला है, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो ये वाला आपको समझ में आ गया। देखिए मैंने दूध डाला और सारा दूध मेरा फटाक से नीचे आ गया और बेलन में ज़रा सा भी नहीं है। लेकिन जब मैं आपको प्योर दूध डाल के दिखाऊंगी तब आप देखना जो दूध है ना वो इस बेलन में थोड़ा देर के लिए होल्ड रहेगा, आपको पता चल जाएगा कि ये दूध हमारा प्योर है कि नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो कहीं किसी पॉइंट पे अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं इसी तरीके के tips and tricks की वीडियो अपने चैनल पे लाती रहती हूँ। अगर आपके पास कोई और सजेशन है, कोई और टिप्स है ना तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए अब मैं आपको ना दिखाऊंगी जो मेरे पास मैंने अलग से जो प्योर दूध रखा है उसे भी आपको चेक करके बताती हूँ। और सेम वही दूध था जिसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिलाया था आपको दिखाने के लिए। अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ जो मेरे पास प्योर दूध है ना उसको किस तरीके से इसमें गिराएंगे और वो किस तरीके से इस बेलन पे रहेगा, आपको पता चल जाएगा कि ये दूध आपका असली है। ठीक है, तो ये देखिए, इसी में बर्तन में ही मैं आपको करके दिखा देती हूँ। ये थोड़ा सा दूध मैंने लिया है जो अच्छी तरीके से गाढ़ा वाला है और ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया। अब आप देखोगे ये दूध बिल्कुल भी गिर नहीं रहा है तुरंत। आप देख रहे हो ना, बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पे होल्ड है, चिपका हुआ है, चारों तरफ आपको वाइट वाइट सा दिखाई दे रहा है। आपको इजीली पता चल जाएगा कि आपका ये दूध प्योर है। और जो हमने इससे पहले गिराया था ना, वो आपने देखा था तुरंत गिर गया, बेलन पूरा साफ हो गया था। तो इससे आप पता लगा सकते हो कि दूध का आपका प्योरिटी कितनी है। आई होप टिप्स आपके लिए यूज़फुल रही होगी। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स हमारी अगली टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स, इस तरह के नमकीन के पैकेट हो गए, बिस्किट के पैकेट हो गए, हम लोग खोल देते हैं और खोलने के बाद क्या होता है, कभी-कभी हमारे पास कोई कंटेनर नहीं होता है, कोई बॉक्स नहीं होता है जिसमें हम इसको रखें। तो उस सिचुएशन में आप क्या करो, अपने पैकेट को इस तरीके से फोल्ड कर लो। और फोल्ड करने के लिए भी अगर आपके पास रबर है तो आप रबर लगा लो, अगर रबर नहीं है ना तो आप इस हैक को ज़रूर ट्राई करो। आपके घरों में, सभी के घरों में क्लॉथ पिन तो ज़रूर होता है। आप इस तरीके से मोड़ के इसको क्लिप कर दो, आप देखोगे आपका जो सामान है ना एकदम सिक्योर रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट में आप ना एक बहुत अच्छा टूल बना के अपनी चीज़ों को पैक करके रख सकते हो। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा आपके पास अगर आप इसको नहीं लगाना चाहते हैं तो आप रबर बैंड ले लीजिए और लगा लीजिए। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। कल फिर मिलेंगे किसी न्यू टिप्स के साथ। तब तक अपना अपनों का ध्यान रखें and thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.